नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। उत्तर प्रदेश के अंतर्गत कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय की वेकेंसी तो निकली है, उसी जिले में आपका जो संस्कृत विद्यालय है उनकी भी वेकेंसी निकली है। तो एक ही जिले के अंतर्गत दो अलग-अलग विभाग से वेकेंसी है, दोनों की बात इस वीडियो में हम करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय की। इससे पहले जो हमने जिले की बात की थी, साइड में बटन में वो वीडियो मिल जाएगा और उसका जो आवेदन फॉर्म है, उसकी जो पीडीएफ है वो टेलीग्राम चैनल पर मैंने भेज दी थी, दोपहर के समय में ही भेज दी थी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पूर्णकालिक शिक्षिका अंग्रेजी विषय की टोटल एक वैकेंसी है, वो भी अनारक्षित में है। हिंदी विषय पूर्णकालिक शिक्षिका में दो वैकेंसी है जो कि अनारक्षित में है, इधर साइड में टोटल लिखा हुआ है। पूर्णकालिक शिक्षिका सामाजिक विषय की बात करते हैं तो टोटल एक वैकेंसी है, वो भी आपकी अनारक्षित में है। और साथ ही साथ अंशकालिक शिक्षिका शारीरिक शिक्षिका की बात करते हैं, एक वैकेंसी है केवल, वो भी अनुसूचित जाति में है। इसके बाद बात करते हैं लेखाकार की। देखिए पूर्णकालिक शिक्षिका जो नए वीडियो देख रहे हैं उनके लिए कि जो भी विषय के लिए यहाँ पर आपको मांगी गई वैकेंसी उसी में आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए, बीएड डिग्री या उसके समकक्ष एलटी ग्रेड इत्यादि होना चाहिए, अपर प्राइमरी का टेट होना चाहिए। सेम चीज आपका अंशकालिक में उसी से संबंधित कोर्स होना चाहिए। बाकी टीईटी अनिवार्य नहीं होता है, जैसे कि शारीरिक शिक्षिका में आपका दे रखा है। और मानदेय आपका बाईस हजार नौ हजार आठ सौ अंशकालिक का इस तरीके से रहता है। लेखाकार की बात करते हैं तो कॉमर्स से आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए और जो भी आपका M S Excel power point है इसका बेसिकली ज्ञान होना चाहिए, जिसको हम एम एस ऑफिस जो है वो कहते हैं। यहाँ पर एक वैकेंसी है, वो भी केवल जनरल कैंडिडेट के लिए है। अच्छा, एक वैकेंसी आपका S C S T candidate यानी कि अनुसूचित जाति में भी है, तो दो टोटल वैकेंसी है। फिर सहायक रसोईया की बात करते हैं तो आपका पांच हजार एक सौ पचहत्तर मानदेय, यहाँ पर एक वैकेंसी आपकी जनरल में है और एक अनुसूचित जाति में है। इस तरीके से चपरासी में भी सेम आपका ओबीसी वर्ग में केवल एक वैकेंसी और चौकीदार में आपका केवल एक जो है वो अनारक्षित वर्ग में वैकेंसी है। तो ये आपका क्या चाहिए होता है इसके लिए, कक्षा आठ पास चाहिए होता है, नॉन टीचिंग जितनी पोस्ट आप देख रहे हैं, और बाकी साक्षात्कार के जरिए इस सभी में आपका सिलेक्शन होता है। ऊपर वाले जितने अंशकालिक पूर्णकालिक शिक्षिकाएं इसमें मेरिट के आधार पर होता है। ये किस जिले की बात कर रहे हैं उसको भी जान लीजिए। तो ये हम बात कर रहे हैं उत्तर प्रदेश के अंतर्गत फर्रुखाबाद नामक जिले की। ये नोटिफिकेशन कब निकला था तो देखेंगे आप छह छह दो हजार तेईस को आपका दो दिन पहले ही आपका निकला है, क्योंकि आज आठ छह दो हजार तेईस जो है आपकी तारीख है। और ये आखिरी तारीख कब है, इक्कीस जून दो हजार तेईस की आखिरी तारीख है। शाम पांच बजे तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। टोटल इसमें कितने जो विद्यालय है उसमें वैकेंसी निकली है तो पांच कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालय में ये वैकेंसी आपकी फर्रुखाबाद में निकली है। कहां पर आप ये भेजेंगे अपना फॉर्म भर करके, तो कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा निकट पुलिस लाइन फतेहगढ़ फर्रुखाबाद, ये आपका जो है निर्धारित पता है।
बाकी इसमें बाकी डिटेल जो है आप सभी जानते हैं, जो कि मैंने ऊपर बता दी कि सिलेक्शन मेरिट बेस्ड भी होगा, जो कि टीचिंग पोस्ट है, नॉन टीचिंग के लिए इंटरव्यू बेस्ड होगा। और साथ ही साथ जब आप अपना आवेदन फॉर्म करें भरेंगे तो उसके ऊपर ही आवेदित पद का नाम, वर्ग, विषय के साथ लिफाफे के ऊपर स्पष्ट मोटे अक्षरों में कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालय हेतु आवेदन पत्र अंकित करना आपका जरूरी होगा, वरना आपका आवेदन निरस्त कर दिया जाएगा। बाकी आवेदन पत्र के साथ अंक पत्र, प्रमाण पत्र, चरित्र प्रमाण पत्र, जन्म तिथि प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र जो कि सक्षम अधिकारी द्वारा प्रदत्त है, स्व प्रमाणित जो प्रतियां हैं वो भी आपको लगानी पड़ेंगी और साक्षात्कार या काउंसलिंग के समय आपको ओरिजिनल मार्कशीट भी जो है वो लानी होगी। बात करते हैं डाक टिकट की, तो चालीस रुपए का डाक टिकट लगा होना जरूरी है आवेदन पत्र के साथ। आवेदन पत्र के लिए न्यूनतम एज की बात करें तो 25 से 45 के बीच होनी चाहिए और ये एज आपकी 1 अप्रैल 2023 से जो है वो काउंट होगी। और बाकी इसमें सभी पदों पर केवल और केवल महिला अभ्यर्थी ही जो है वो पात्र होंगे, इस चीज को आपको ध्यान देना है। और साथ ही साथ दो अंक भारांक होती है यदि आप पहले से कार्यरत हैं, और ये अनुबंध जो समय का होता है ग्यारह माह उनतीस दिन का होता है, इसको समय के अकॉर्डिंग बढ़ाया घटाया भी जा सकता है। अब बात करते हैं हमारी अगली वैकेंसी की, जो कि आपकी फर्रुखाबाद में ही निकली है, और ये है आपकी माध्यमिक विद्यालय संस्कृत उच्चतर माध्यमिक विद्यालय फर्रुखाबाद। इससे पहले भी एक निकल चुकी है लखनऊ की, वो हम बता चुके हैं एक वीडियो में, नहीं देखा हो जरूर देख लीजिएगा, उसमें अलग-अलग विद्यालयों में हमने वैकेंसी बताई थी। यहाँ पर आप देखेंगे तो उत्तर मध्यमा स्तर अध्यापक के लिए निकली है, जिसमें साहित्य की एक वैकेंसी है, आधुनिक अंग्रेजी जो है उसकी एक वैकेंसी है, और साथ ही साथ इसमें मानदेय पंद्रह हजार रुपए जो है वो आपका रहता है। और इसके लिए जो अंतिम तारीख है वो वीडियो भी हम आगे बताएंगे। एज यहाँ पर 21 वर्ष मिनिमम आपकी होना जरूरी है। शैक्षिक योग्यता को हम ऑलरेडी एक वीडियो में कवर कर चुके हैं कि पोस्ट ग्रेजुएशन होगा अगर आपका, जब हम उत्तर मध्यमा को लेकर के बात कर रहे हैं तो उस कंडीशन में बीएड की अनिवार्यता नहीं होती है। वैसे आपका बीएड होना अनिवार्य है और बीएड या पीजी या इंटर या हाई स्कूल इन सबके जोड़ करके मेरिट आपकी बनाई जाती है। बाकी अभी आगे वीडियो में हम आपको दिखाएंगे। बाकी शैक्षिक योग्यता की बात यहाँ पर हो गई। और ये आपका नीचे विद्यालय कौन सा है, तो ये विद्यालय का नाम है संन्यासाश्रम संस्कृत उच्चतर माध्यमिक विद्यालय फर्रुखाबाद। और ये विद्यालय का स्तर क्या है, तो उत्तर माध्यमा है, ये चीज मैंने बताई थी। पूर्व मध्यमा यानी कक्षा 9 और 10 को लेकर के बात हो रही है, और उत्तर मध्यमा यानी कि 11 और 12 को लेकर के बात यहाँ पर हो रही है। तो 11 और 12 के अकॉर्डिंग ही आपका यहाँ पर जो भी एलिजिबिलिटी होगी वो काम करेगी। वैकेंसी आपका साहित्य की है, आधुनिक अंग्रेजी की है, टोटल एक एक पद है। यहाँ पर आपको कितने क्या आवेदन शुल्क जमा करना पड़ेगा, तो दो सौ पचास रुपए जो है आपका जो सामान्य वर्ग है और पिछड़ा वर्ग है उसके लिए, आर्थिक रूप से कमजोर यानी ईडब्ल्यूएस छात्र और अनुसूचित जाति के लिए एक सौ पचास रुपए, अनुसूचित जनजाति के लिए सौ रुपए। बैंक ड्राफ्ट का आपको बनवाना होगा, क्योंकि ऑनलाइन आपको ये फीस नहीं जमा करनी है तो आपको बैंक ड्राफ्ट द्वारा इसको बनवाना होगा। रेखांकित पोस्टल ऑर्डर संस्था प्रबंधक के पक्ष में बनवाना होगा। लास्ट तारीख जो है वो 19 जून 2023 की है। ऑनलाइन आवेदन केवल और केवल पंजीकृत डाक के माध्यम से, जैसे कंजी जो कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय, सेम उसी प्रकार से यहाँ भी केवल पंजीकृत डाक के माध्यम से ही आप आवेदन कर सकते हैं। और समय है आपका यहाँ पर लास्ट तारीख 19 जून 2023 की और समय है आपका शाम 5 बजे तक।
बाकी ये भी लिखा है जिला विद्यालय निरीक्षक को आपका प्राप्त ये हो जाना चाहिए। और इसके साथ ही साथ ईमेल आईडी पर भी आपको समस्त जो भी आपकी छाया प्रतियां हैं और संबंधित जनपद को भेजना होगा। ईमेल आईडी कौन सी है? ईमेल आईडी ये दे रखी है, जिसमें आप देखेंगे तो R M S A dot Farrukhabad at the rate Gmail dot com दे रखा है। तो जितनी भी आपकी प्रतियां हैं वो यहाँ लिखा है कि आवेदन पत्र के साथ अभ्यर्थी अपने शैक्षिक प्रशिक्षण योग्यता, सभी अंक पत्र, प्रमाण पत्र, सामान्य निवास और स्वप्रमाणित छाया प्रतियां अवश्य लगाएं। साथ ही साथ आवेदन अभ्यर्थी के आवेदन पत्र निर्धारित प्रारूप पर रजिस्टर्ड डाक के द्वारा कार्यालय जिला विद्यालय निरीक्षक फर्रुखाबाद में अंतिम तिथि नौ उन्नीस जून 2023 तक प्राप्त हो जाएं। बाकी ये दो ऑफिशियल वेबसाइट भी दे रखी हैं जो कि इन्हीं संस्कृत विद्यालयों की वेबसाइट है, जिस पर आप जाकर के विस्तृत नोटिफिकेशन पढ़ सकते हैं, कोई जानकारी लेना है तो ले सकते हैं। ये भी यहाँ पर बताया गया है कि इसके लिए जो शर्तें वगैरह हैं वो आपका ऊपर देखिए एक तारीख लिखी है इसमें उन्नीस सत्रह मई 2023 इसके अकॉर्डिंग होगी। तो वो अगला नोटिफिकेशन इसी में है 17 मई 2023 का, जिसमें आपका बताया गया है कि इनको केवल तब तक के लिए रखा जा रहा है, कॉन्ट्रेक्चुअल बेस पर रखा जा रहा है, जब तक जो आपके अन्य पद हैं उन पर शिक्षक की नियुक्ति ना हो जाए, यानी कि परमानेंट टीचर की नियुक्ति जब तक नहीं हो जाती तब तक के लिए रखा जा रहा है। और एक और नोटिफिकेशन है 24 जुलाई 2021 का, इसमें इसकी जो समिति है उसके गठन में कौन-कौन शामिल हैं उसको लेकर के यहाँ पर दे रखा है, अध्यक्ष, सदस्य, सचिव इस तरीके से। और साथ ही साथ इसमें एक पॉइंट और अलग से लिखा गया है कि किसी भी अभ्यर्थी के द्वारा अधिकतम पांच विद्यालयों में आवेदन जो है वो किया जा सकता है। जैसे मैंने लखनऊ में आपको दो अलग-अलग दिखाए थे विद्यालय, तो उसी प्रकार मैक्सिमम पांच विद्यालयों में आप आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर आपका पूरी सारी चीजें समझाई गई हैं कि आपका जो शैक्षिक पृष्ठभूमि है उससे 120 नंबर लिए जाएंगे और साक्षात्कार से आपके 80 नंबर, टोटल 200 नंबर का आपका यहाँ पर गुणांक जो है वो बनाया जाएगा। और इस 200 नंबर के गुणांक में अगर आप बात करते हैं पूर्व मध्यमा स्तर का, तो उसका यहाँ पर ब्यौरा दिया गया, परंतु हमारी जो वेकेंसी निकली है वो उत्तर मध्यमा की है, इसलिए हम डायरेक्ट उत्तर मध्यमा आपको दिखाते हैं, जिसमें हाई स्कूल के अगर फर्स्ट डिवीजन होंगे तो 10 नंबर जुड़ेंगे, सेकंड डिवीजन होंगे तो 5 नंबर और थर्ड डिवीजन होंगे तो 2 नंबर। इसी प्रकार इंटरमीडिएट का 16 8 4, स्नातक का 20 10 5, स्नातकोत्तर यानी पीजी का 24 12, और अगर थर्ड डिवीजन है तो आप नहीं भर सकते हैं। इसी प्रकार प्रशिक्षण उपाधि या बीएड की अगर बात करें तो यहाँ पर अगर आपका थ्योरी की बात करते हैं तो वहां पर आपका फर्स्ट उसमें पॉइंट डिवीजन है तो आपके 24 नंबर ऐसे करके लिखा हुआ है उसी के सामने। और इसी प्रकार फर्स्ट है तो 30, प्रथम, द्वितीय। चीज को ऐसे समझिए कि जैसे अगर आपका प्रैक्टिकल में फर्स्ट डिवीजन है और थ्योरी में भी फर्स्ट डिवीजन है तो उस कंडीशन में 30 नंबर मिलेंगे। अगर थ्योरी में फर्स्ट डिवीजन है पर प्रैक्टिकल में सेकंड डिवीजन है तो 24, थ्योरी में सेकंड डिवीजन है प्रैक्टिकल में फर्स्ट डिवीजन है तो 20 नंबर, और थ्योरी में सेकंड है प्रैक्टिकल में सेकंड है तो 16। इस सभी नंबरों को जोड़ करके आपकी मेरिट बनाई जाएगी। और अगर आपने पीएचडी धारक है तो 20 नंबर एक्स्ट्रा जो है इसमें जोड़े जाएंगे। और यहाँ पर साथ ही साथ जो फीस को लेकर है वो हमने ऊपर आपको ऑलरेडी बता दिया, और इसमें ऐसा नीचे कुछ भी खास नहीं है, बस मेरिट का ही खेल है। तो मेरिट में आपको यहाँ पर ध्यान देना है कि जितनी हायर क्वालिफिकेशन आप इसमें लगा सकते हैं वो लगाइएगा, ताकि मेरिट आपकी ज्यादा से ज्यादा जो है वो बने। सारी चीजें हमने बता दी। यदि आपका कोई प्रश्न हो कमेंट में अवश्य पूछ लीजिएगा, और वीडियो लाइक के साथ साथ पहुंचा अवश्य दीजिएगा और लोग साथ शेयर करके।
एटलीस्ट जो फर्रुखाबाद के हैं, जो आवेदन करना चाहते हैं, उनको पता तो चले। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।